आवाज़ सुनते ही पता चल गया कि बारिश का मौसम है, उसमें गर्मा गर्म पकोड़े ना होए तो बारिश का मज़ा ही ना आए। चलिए आज सुपर टेस्टी मूंग दाल के पकोड़े बनाएँगे। इस मेजरमेंट से एक कटोरी मूंग दाल लेंगे, इसे मैं पानी में भिगोकर एक घंटे तक रख दूँगी। मूंग दाल जल्दी ही फूल जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। एक घंटे बाद देखिए मूंग दाल अच्छी तरीके से फूल गए हैं। तो इसे मैं इस तरीके से छन्नी में ना सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लूँगी, क्योंकि जब मूंग दाल हम मिक्सी में पीसेंगे ना तो बिल्कुल सूखा होना चाहिए। तो देखिए सभी मूंग दाल को मैं मिक्सी जार में डाल लूँगी, ताकि ना मूंग दाल जब हमारी पीसे ना तो बिल्कुल गाढ़ी पीसे। ये दो लहसुन के टुकड़े, चार हरी मिर्च, एक चौथाई चम्मच जीरा डाल के इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। ध्यान रहे इसमें पानी नहीं डालेंगे, फिर बिल्कुल बारीक दरदरा करके हम पीसेंगे ना तो बहुत ही आसानी से पीस जाएगा। ये तो प्याज को बिल्कुल इस तरीके से चॉप कर लिया है। मसाले ऐड करेंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और इसमें खूब सारा डालेंगे धनिया। धनिया बिना तो पकौड़े अच्छे ही नहीं लगते। तो खूब सारा हरे धनिया डालने के बाद ना इस एक चौथाई चम्मच डालेंगे अजवाइन, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने कुछ मूंग की दाल को अलग रख लिए थे तो इसे भी साथ में डालकर अब स्पून से या हाथ से किसी भी चीज़ से इस मिश्रण को मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से मिला दूँगी। कंटिन्यू इसे मिलाऊँगी जब तक मसाले और जो प्याज डाला है ना वो अच्छी तरीके से ना मिल जाए। कंटिन्यू मिलाने के बाद हमारा पेस्ट कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। देखिए मूंग दाल के हमारे पकोड़े अब बनने के लिए तैयार है। कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। जब तक कढ़ाई अच्छी तरीके से तेल में गर्म हो जाए तो एक एक करके मूंग दाल के पकोड़े जब डालेंगे ना तो ये देखिए तलने स्टार्ट हो रहे हैं। और तेल अच्छा खासा गर्म होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए ना ज़्यादा गर्म। और जब हमारे पकोड़े में मूंग दाल के जब डाल रही हूँ तो डालते ही बिल्कुल तलने के स्टेज में हो जा रहे हैं। कंटिन्यू मैं इसी तरीके से सारे मूंग दाल के बड़े को डाल दूँगी। बारिश में अगर मूंग दाल के पकोड़े मिल जाए तो बस इसका टेस्ट तो डबल ही हो जाए। बाहर हो रही थी बारिश और बच्चों की डिमांड होने लगी थी, आज हमें फटाफट से पकोड़े खाने, वो भी दाल के। अब इतनी जल्दी तो कोई दाल भिगो नहीं सकते, तो फटाफट से मैंने मूंग दाल को डाला और इस तरीके से क्रिस्पीनेस के साथ मैं अलट पलट करके इसको पलटती रहूँगी। मूंग दाल के पकोड़े वो भी बारिश में मिल जाए तो बस इस तो मज़ा ही डबल हो जाए। तो जब तक इसका कलर इस तरीके से ना हो जाए तब तक हमें इसे तलना है। और अब इस तरीके से देखिए ये हमारे सुपर टेस्टी मूंग दाल पकोड़े बनकर तैयार है। ये थोड़े से हरी मिर्च भी फ्राई कर लेते हैं, इसके बिना तो पकोड़े ही अधूरे हैं, चटपटे बिल्कुल स्वाद आने के लिए। देखिए जब प्लेट में डाल रहे हैं तो इसका क्रंचपन इतना अच्छा और कितने टेस्टी दिखाई दे रहे हैं। ऊपर से फ्राई की हुई हरी मिर्च रेड सॉस के साथ इसे सर्व करेंगे तो बहुत ही सिंपल रेसिपी बनाइए, खाइए, खिलाइए। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।